हेलो स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है ये बीएससी पार्ट सेकंड के स्टूडेंट्स के लिए है और प्रैक्टिकल पेपर का है ये वीडियो। प्रैक्टिकल में मैंने आपको इससे पहले वाले उसमें लेक्चर में आपको प्रैक्टिकल का सिलेबस मैंने व्हाट्सएप किया था और बताया था कैसे आपको फ़ाइल बनानी है, जैसे आपने फ़र्स्ट ईयर में बनाई थी वैसी ही फ़ाइल आपको अब सेकेंड ईयर में भी बनानी है। और इस, इसमें सबसे पहला जो आपको जो काम करना है वो है स्टडी ऑफ म्यूज़ियम स्पेसिमेंट्स। तो इससे हम स्टार्ट करेंगे और इस, इनमें सबसे पहले जो फाइलम लेंगे वो है phylum annelida. तो सबसे पहले तो phylum annelida के जो जनरल करेक्टर्स हैं वो आप लिखिएगा और उसके बाद जो इसका मतलब जनरल इंट्रोडक्शन है वो लिख, आप लिखिएगा कि इनका शरीर जो है वो खंडयुक्त होता है, इसमें ट्रू सिलोम पाई जाती है और जो एनिलिडा है इस, इस शब्द की उत्पत्ति जो है लैटिन भाषा के शब्द एन्यूलस से हुई है और ये जो एन्यूलस है इसका मतलब है वलय या रिंग। और 1801 में लैमार्क ने इनको बायलेटरल, बायलेट इन इनमें जो सिमेट्री बताई वो बताई कि ये बायलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं और इनमें सिलोम भी पाई जाती है। तो इन्हें सिलोमेटा में सम्मिलित किया था लैमार्क ने और इन्होंने ये भी बताया कि ये जंतु जो हैं वो स्थलीय भी हो सकते हैं, जलीय आवासों में भी पाए जा सकते हैं। तो चलिए इसके एनालिड्स के जो जनरल कैरेक्टर हैं उसको अपन डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। फर्स्ट ईयर में भी आपने ये पढ़ा है तो बहुत ज़्यादा कोई टफ नहीं है ये आपके लिए। तो सबसे पहला जो इसका जनरल कैरेक्टर है वो है एनालिड्स में जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, सारे शारीरिक संगठन जो है वो अंग तंत्र स्तर का पाया जाता है, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम लेवल का होता है। इनका शरीर जो है वो बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है, द्विपार्श्व सममित होता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, त्रिस्तरीय होता है और इनका शरीर वर्म लाइक होता है, कृमि समान इनका शरीर होता है। स्टूडेंट्स आपके, आप लोग दो मीडियम से हैं, एक हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स और इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं। तो इंग्लिश मीडियम के काफ़ी कम स्टूडेंट्स हैं, तो मैं जो यहाँ पे टेक्निकल टर्म्स है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आपको बताऊंगी ताकि इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को भी समझने में प्रॉब्लम ना हो और वो आसानी से इस चैप्टर को या मेरे लेक्चर को समझ जाएं। तो अपन मिक्स लैंग्वेज में बात करेंगे। अब आगे है, इनका शरीर जो है वो मेटामेरिकली सेगमेंटेड होता है और इसमें ट्रू सिलोम पाई जाती है और सिलोम जो पाए जाने का प्रकार है वो साइजोसिलिक टाइप ऑफ सिलोम पाई जाती है। इसमें मेसोडर्म जो है वो स्प्लिट हो जाता है, मेसोडर्म।
तो कहने का मतलब ये कि सिलोम जो है वो जो मीजोडर्म है, बीच का जो स्तर है उससे मतलब आश्रित होता है ये। अब नेक्स्ट जो इसका करेक्टर है वो है देह भित्ति जो है उस उस पे कॉल्यूमनर सेल्स की एपिडर्मिस पाई जाती है और इसके जो बाह्य आवरण है वो क्यूटिकल से ढका होता है और भीतर की ओर जो है स्किन के नीचे वृत्ताकार और अनुदैर्ध्य पेशियाँ पाई जाती हैं, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल टाइप ऑफ मसल्स पाई जाती हैं। गमन के लिए इनमें काइटिनस सीटी पाई जाती है जो कि काइटिन काइटिनस होती है नेचर में, थोड़ी कड़ी होती है और पैरापोडिया जो होते हैं वो थोड़े मस्कुलर होते हैं और इसके अलावा इनमें सकर्स भी पाए जाते हैं। अब है जो सिलोम है वो उसमें <clears throat> सिलोमिक फ्लूइड भरा होता है और इस सिलोमिक फ्लूइड में सेल्स या कणिकाएँ भी पाई जाती हैं, तैरती रहती हैं। आहार नाल जो होती है इनकी सरल होती है, लंबी नलिकाकार होती है और पूर्ण विकसित होती है, माउथ टू एनस होती है इसका मतलब है। इसके अलावा जो इनमें ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है वो बंद टाइप का होता है, रक्त परिसंचरण तंत्र जिसको बोलते हैं। और बंद टाइप का मतलब कि रक्त जो है वो बंद रक्त नलिकाओं में बहता है। रक्त में हीमोग्लोबिन या इरिथ्रोक्रोनिन नाम के श्वसन वर्णक पाया जाता है जो कि प्लाज्मा में घुला रहता है। श्वसन क्रिया जो है वो नम त्वचा या पार्श्वपाद या फिर सिर पर उपस्थित ब्राह जो गिल्स हैं उन उनके द्वारा होती है। उत्सर्जन के लिए इनमें कुंडलित नलिका नलिका टाइप संरचना पाई जाती है, नेफ्रिडिया पाए जाते हैं। इसके अलावा नर्वस सिस्टम भी सुविकसित होता है। इसमें एक जोड़ी जो है सेरेब्रल गैंग्लियन होते हैं या आप कह सकते हो कि ब्रेन पाया जाता है इनमें और नर्व कॉर्ड पाई जाती है। फिर नेक्स्ट जो इनका करेक्टर है कि इनमें सेंस ऑर्गन्स पाए जाते हैं, संविधान पाए जाते हैं, वो हैं टेंटिकल्स, पैल्प और सिंपल आइज। इसके अलावा टेस्ट बड्स भी इनमें पाई जाती हैं। अब है ये हर्माफ्रोडाइट टाइप के होते हैं, पृथक लिंगी होते हैं, ये कहने का मतलब ये है।
और इनका जो परिवर्धन है वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट दोनों रूप में हो सकता है। इनडायरेक्ट परिवर्तन जिसमें होता है उनमें लार्वल स्टेज पाई जाती है जो कि ट्रोकोफोर कहलाती है। इसमें आ, कई जो मेंबर्स हैं उनमें रीजनरेशन की पावर भी होती है, पुनरुद्भवन क्षमता भी पाई जाती है। और इस संघ के अधिकांश जंतु जो हैं वो एक्वेटिक हैं, जो कि स्वच्छ जल और समुद्री जल दोनों प्रकार के आवासों में पाए जा सकते हैं। कुछ जंतु जो हैं इस फाइलम के वो टेरेस्ट्रियल भी हैं, स्थलवासी हैं और अगर एक्वेटिक हैं तो वो बिलकारी भी होते हैं। तो अब ये तो हुआ जनरल करेक्टर ऑफ एनालिडा। अब इस एनालिडा का आगे हम वर्गीकरण कर रहे हैं। संघ एनालिडा को प्रमुख रूप से तीन वर्गों में विभाजित किया गया है और इनमें जो वर्गीकरण का आधार है वो है इनमें पाए जाने वाले गमनांग या शूक। तो जो पहला वर्ग है वो है पॉलीकीटा, दूसरा वर्ग है ओलिगोकीटा और तीसरा है हिरुडिने हिरुडिनिया। तो पॉलीकीटा जो है, पॉली का मतलब ही है बहुत सारे जिसमें शूक पाए जाएं, तो उन्हें पॉलीकिट पॉलीकिट्स बोलते हैं। तो इसका जो जनरल करेक्टर ये है कि एक्सक्लूसिवली समुद्री होते हैं, समुद्र में पाए जाते हैं, क्लाइटेलम नहीं पाया जाता। इसका एग्जाम्पल है निरीज एफ्रोडाइट, जिसे सी माउस भी कहते हैं, हिट्रोनिरीज है, निरीज का ही सेक्सुअल फॉर्म है ये हिट्रोनिरीज। तो ये मेंबर्स जो हैं ये पॉलीकिटा में आते हैं, पॉलीकिटा के इरेंशिया ऑर्डर में आते हैं। अब इसके जो इसमें करेक्टर्स हैं वो मैंने अभी बता भी दिए हैं, तो अपन मुझे लगता है कि अब रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्लास पॉलीकिटा के बाद इसी की एक सब क्लास है आर्कियानिलिडा। इसका मेंबर भी हमारे कोर्स में है पॉलीगॉडियस। और ये जो पॉलीगॉडियस है ये जो है इसमें जैसे पॉलीकीट्स में शूक और पैरापोडिया वगैरह साफ दिखते हैं, पॉलीगॉडियस में कुछ भी नहीं दिखाई देता। लंबा पतला तंतुनुमा दिख होता है ये, शरीर भी बाहर से खंडित नहीं लगता, अंदर से खंडित होता है। और इनमें ये भी पृथकलिंगी होते हैं, मेल फीमेल अलग अलग होते हैं और जो गोनेड्स होते हैं वो भी इनमें पाए जाते हैं। और इनमें जो परिवर्धन है वो इनडायरेक्ट होता है। इनमें जो इनमें लार्वल फॉर्म पाई जाती है, कहने का मतलब ये है, और उसको कहते हैं ट्रोकोफोर लार्वा। अब इसके बाद जो है क्लास ओलिगोकीटा। ओलिगोकीट्स में सारे ये आते हैं, केंचुआ वगैरह, अर्थवर्म्स आते हैं। तो अर्थवर्म्स आपको पता है स्थलीय होते हैं और कुछ स्वच्छ जल में भी पाए जाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द मेंबर्स इसके जो है वो ज़मीन पर रहते हैं, स्थलीय होते हैं।
और जो शरीर है वो अंदर से और बाहर रूप से दोनों तरफ से विखंडित होता है, लेकिन बहुत कम उसके खंड दिखाई देते हैं ऊपर से अगर देखें तो। और हेड रीजन में कोई स्पर्शक नहीं पाए जाते, नेत्र और पार्श्वपाद सबका ही अभाव होता है। ये बिल्कुल डिफरेंट होते हैं पॉलीकीट से। अब इसी का ही एग्जाम्पल है फेरेटिमा, मतलब कि केंचुआ। इसमें क्लाइटेलम पाया जाता है, निषेचन जो है वो कोकून के भीतर होता है। ये सब आपको इसमें लिखना है, इसमें लार्वल फॉर्म नहीं होती। ये सब दोबारा रिपीट हो, हो रहे हैं ये एनालिड्स के करेक्टर, तो आपको बस एक बार पढ़ोगे तो पता चल जाएगा। अब है हिरोडीनिया, हिरोडीनिया मैंने बस वही करेक्टर बताए जिसको आप ध्यान रखो जो एक दूसरे से अलग हैं। जैसे हिरोडीनेरिया है उसमें जो शरीर में खंडों की संख्या है वो निश्चित होती है, तैंतीस खंड पाए जाते हैं। इसके अलावा इनमें भी जो है पैरापोडिया वगैरह नहीं पाए जाते, लेकिन इनमें बॉडी के आगे और पीछे एंटीरियर और पोस्टीरियर सकर्स पाए जाते हैं। जो पोस्टीरियर सकर होता है वो बड़ा होता है और एंटीरियर जो सकर होता है वो छोटा होता है। इनमें जो सिलोमिक फ्लूइड होता है उसमें जो सेल्स घूमती रहती हैं तो वो बोट-, बोट्रियोडल टिश्यू कहलाते हैं, तो इस टिश्यू से भरा होता है इनका जो सिलोम होता है वो। अब ये है, ये जो है इनमें सकर्स पाए जाते हैं तो ये पैरासिटिक नेचर के होते हैं और सैंग्यूवोरस होते हैं, रक्त पोषी होते हैं, क्योंकि ये इनका जो आहार है वो है रक्त। तो कहने का मतलब ये है कि ये मांसाहारी होते हैं और शरीर जो है इनका अत्यधिक पेशीय होता है। ये भी एफ्रोडाइट होते हैं, उभयलिंगी होते हैं। इनमें क्लाइटे, क्लाइटेलम जो है वो पाई जाती है और वो जो क्लाइटेलम है ये केवल ब्रीडिंग सीजन में ही इनमें स्पष्ट दिखाई देती है, अदरवाइज़ नहीं दिखाई देती। और फर्टिलाइजेशन जो है वो आंतरिक होता है, परिवर्धन प्रत्यक्ष होता है, तो इसमें कोई लार्वल फॉर्म नहीं होती और ये जनरली एक्वेटिक होते हैं। अब इसके भी एग्जाम्पल हिरुडिनेरिया जो है आपने देखा है इसका डायग्राम। मैंने जो प्रीवियस जो था मेरा लेक्चर उसमें मैंने आपको पीडीएफ में सारे ये डायग्राम्स फॉरवर्ड किए थे, तो I hope आपने देखे होंगे। तो ये सारे मेंबर्स आपको बनाने हैं और फिर इनके बारे में लिखना भी है। और मैंने बताया आपको कैसे डायग्राम बनाना है, कैसे क्लासिफिकेशन कहाँ लिखना है, तो मेरे उस प्रीवियस वीडियो में आप देख, आप उसे सुनो और उसी हिसाब से आप फाइल भी बनाइएगा। हो सकता है स्टूडेंट्स आपका जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है वो केवल फाइल देखकर ही हम लोग मार्क्स दें, तो फाइल को आप बहुत अच्छे से बनाइएगा। Thank you very much students for watching this video.